परोपकार का फल। एक बार एक गांव में कुछ ग्रामीण मिलकर एक सांप को मार रहे थे। तभी उसी रास्ते से संत एकनाथ का निकलना हुआ। भीड़ को देखकर एकनाथ भी वहां आ पहुंचे और बोले, भाइयों, इस प्राणी को क्यों मार रहे हो? कर्मवश सांप होने के से क्या यह भी तो एक आत्मा है। तभी भीड़ में खड़े एक युवक ने कहा, आत्मा है तो फिर काटता क्यों है? व्यक्ति की बात सुनकर संत एकनाथ ने कहा, तुम लोग सांप को बेवजह मारोगे तो वह भी तुम्हें काटेगा ही। अगर तुम सांप को नहीं मारोगे तो वह भी तुम्हें क्यों काटेगा? ग्रामीण संत एकनाथ का काफी आदर सम्मान करते थे, इसलिए संत की बात सुनकर लोगों ने सांप को छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद एक एकनाथ शाम के वक्त घाट पर स्नान करने जा रहे थे। तभी उन्हें रास्ते में सामने फन फैलाए एक सांप दिखाई दिया। संत एकनाथ ने सांप को रास्ते से हटने की काफी कोशिश की, लेकिन वह टस से मस नहीं हुआ। आखिर में एकनाथ मुड़कर दूसरे घाट पर स्नान करने चले गए। उजाला होने पर लौटे तो देखा बरसात के कारण वहां एक गड्ढा हो गया था। अगर सांप ने ना बचाया होता तो संत एकनाथ उस गड्ढे में कब के समा चुके होते। शिक्षा। इसीलिए कहा गया है, दया और परोपकार हमेशा अच्छे फल लेकर ही आते हैं। सदैव प्रसन्न रहिए, जो प्राप्त है वही पर्याप्त है। कहानी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।